मर्दों की बेली में और औरतों की थाइज में जल्दी ज्यादा फैट क्यों आता है? पहले मर्दों के बारे में बताता हूं। नंबर वन, अब 70 परसेंट मर्द ये कहते हैं कि शादी के बाद हमारा पेट जो है वो निकल आया है। अब मेडिकली तो औरत का निकलना चाहिए ना शादी के बाद, लेकिन मर्द कहते हैं कि मेरा निकल आया है। अब इसकी बहुत बड़ी वजह यह कि जब लड़के की शादी होती है तो वो थोड़ा सुकून में आ जाता है, अपनी फिजिकली एक्टिविटी को कम कर देता है, क्योंकि लड़का अगर शादी से पहले बाहर से खाना खाने का आदी भी था और अपने फजूल कामों में इतना बिजी रहता था कि बॉडी ज्यादा एक्टिव होने की वजह से उसके ऊपर फैट नहीं आता था, जिसकी वजह से वो bellyfat से बच जाता था। और जब उसकी शादी हो जाती है तो फिर एक नई जिंदगी स्टार्ट हो जाती है ऑब्वियसली, जिसमें उसको कमाने की या काम बढ़ाने की टेंशन शुरू हो जाती है। या शादी करने के फौरन बाद पहले महीने की जो दावतें होती है ना, उसमें इजाफा हो जाता है, वहां से बिगड़ना शुरू होता है असल काम। नंबर टू, लड़का कभी शादी से पहले नाश्ता कर लेता है और कभी नहीं करता, मतलब प्रॉपर किसी मील को फॉलो नहीं करता। लेकिन शादी के बाद खाना बनाने वाली आ गई, आपके ऑर्डर मानने वाली आ गई, नखरे उठाने वाली आ गई और एक प्रॉपर टाइम पे आपको नाश्ता करवाने वाली आ गई, मतलब कि ऑयल की तबाही उतारने वाली आ गई। नंबर थ्री, लड़के को शादी के बाद तो रेगुलर Exercise और रेगुलर Walk तो लाजमी करनी चाहिए, जो कि वो नहीं करता, बहुत बड़ी गलती है। नंबर फोर, टाइम तो लड़कों के पास होता है Exercise और Walk का, लेकिन वो जो एक से दो घंटे आपको मिलते हैं वो आप टाइम मोबाइल में जाया कर देते हैं फजूल चीजें देख के। नंबर फाइव, शादी से पहले लड़का कुछ भी खाता था ना तो एक लिमिटेड क्वांटिटी में खाता था, शादी के बाद तो नेचुरली आपकी क्वांटिटी बढ़ जाती है, क्योंकि शादी के बाद गलती क्या होती है, चाय की इंटेक बढ़ जाती है, प्लस मीठे की इंटेक बढ़ जाती है, प्लस रात का खाना खाने के बाद फौरन लेट जाता है सोने के लिए, प्लस खाना खाने के बाद चाय उसको आसानी से मिल जाती है, प्लस घर का सालन अपनी मर्जी से बनवाना शुरू कर देता है, प्लस बैठकर ऑर्डर करने की आदत बढ़ जाती है। 80% ये सारी खिदमत आपकी बीवी करती है और उसके बाद कहती है कि आपका पेट निकला है, इसे कम करें। अब बताता हूं लड़कियों के बारे में कि उनका lower body fat जल्दी क्यों आता है शादी के बाद। नंबर वन, 90% लड़कियों का यह कहना है कि शादी से पहले मैं कुछ भी खाती थी, मुझे लगता नहीं था, लेकिन अब पता नहीं शादी के बाद क्या हो गया। हो ये गया है कि लड़की की जब शादी होती है ना तो उसके हार्मोन्स तेजी से चेंज होते हैं बनिस्बत मर्दों के, और जैसे जैसे मर्द और औरत की एज बढ़ रही होती है उसके हार्मोन्स चेंज ही हो रहे होते हैं। Number two, lower body fat legs में, साइड में, हिप्स में और लोअर बेली में फैट जल्दी क्यों आता है? क्योंकि लड़कियां तली हुई चीजें खाने से बाज नहीं आती और हफ्ते में तीन से चार मरतबा हस्बैंड को ऑर्डर देना होता है कि रात को आते हुए मेरे लिए बाहर से कुछ खाने के लिए ले आना। नंबर थ्री, अब बड़ा प्रेशर ऑब्वियसली औरतों का होता है, प्लस घर के काम वो करती हैं जिसकी वजह से खाना कभी ज्यादा खा लिया तो खाना कभी कम खा लिया, प्लस बच्चों में मसरूफ हो रहती है जिसकी वजह से वो अपनी डाइट को प्रॉपर फॉलो नहीं कर पाती, प्लस टेंशन में चाय और कॉफी की इंटेक बढ़ जाती है। नंबर फोर, एक साल औरत का बच्चा पैदा करने में निकल जाता है शादी के बाद और दूसरा साल बच्चा पालने में निकल जाता है, और जब ये दो साल निकल जाते हैं तो फिर वो सोचती कि अब मैं डाइट करूंगी, रेगुलर Exercise करूंगी, रेगुलर Walk करूंगी और जल्दी स्मार्ट हो जाऊंगी। वो भी सोच ही रही होती है तो कोई ना कोई सरप्राइज मिल जाता है दूसरे बच्चे का। औरत का जिस्म बर्बाद करने के लिए ये तीन से चार साल ही बहुत है। अब मर्द सारी खिदमत करने के बाद अपनी बीवी से कहता है कि तुम मोटी होगी, अच्छी नहीं लगती, अपना जिस्म कम करो। क्या बात है कुछ मर्दों की। नंबर फाइव, लड़कियों को जो लेट नाइट खाने की क्रेविंग होती है ना वो उनका जिस्म बर्बाद करती है। ये कभी मत सोचें कि अब मुझे क्या फायदा डाइट करने का, अब कौन Exercise करे, बस थोड़ी बहुत ही Walk कर लो, अब किसने हमें देखना है। देखना तो पहले भी किसी ने नहीं था, वो तो आपने अपने आप को खुद देखना है। क्योंकि मोटापा सिर्फ आपके जिस्म को बर्बाद नहीं करता, बहुत सी बीमारियां लेके आता है। मैं हमेशा एक चीज कहता हूं कि इससे पहले बीमारी आप पे अटैक करे, आप बीमारी पे अटैक करो। बीमारी पे अटैक करने का एक ही तरीका है, रेगुलर Exercise, रेगुलर Walk और डाइट अपनी बॉडी टाइप के मुताबिक। डाइट को प्लान करके करें, लेकिन अपनी बॉडी टाइप के मुताबिक करें। सिर्फ एक दफा आपने अपने टारगेट को पहुंचना होता है, फिर सारी जिंदगी आप इंजॉय करते हो। डाइटिंग का मतलब कम खाना नहीं होता, डाइटिंग का मतलब है किस टाइम क्या खाना है, कैसे खाना है, कितने टाइम के बाद खाना है, पूरे दिन में पानी कब पीना है, खाने से पहले क्या पीना है, रात को सोने से पहले क्या पीना है, सुबह मॉर्निंग ब्रेकफास्ट करने से पहले क्या पीना है, कितना गैप होना चाहिए आपके खाने में, कौन कौन से फ्रूट यूज करने, कौन कौन से फ्रूट नहीं यूज करने, कौन कौन सी वेजिटेबल यूज करनी, कौन कौन सी वेजिटेबल यूज नहीं करनी, कौन से मटेरियल का खाना खाना कि वो आपके वेट को तेजी से गिराए, और कौन से मटेरियल को अवॉइड करना जो कि आपके वेट को तेजी से बढ़ाता है या वेट को स्टक करता है। Exercise अपनी बॉडी टाइप के मुताबिक कैसे करनी है, Walk कैसे करनी है, कितने टाइम के लिए करनी है और आहिस्ता आहिस्ता उसको एक्सटेंड कैसे करना है, और कौन कौन सी चीजें आपके ऊपर अप्लाई होती है जो कि आपके bellyfat को जल्दी कम करती हैं। चाय कब पीनी है, कॉफी कब पीनी है, रोटी किस टाइम खानी है, चावल किस टाइम खाने हैं, सब्जियों का इस्तेमाल कब करना है, जूसेस का इस्तेमाल कब करना है, ड्राई फ्रूट, खजूरें, ये सारी चीजें जब आप किसी से कंसल्ट करते हैं ना, फिर वो आपको एक प्लान बना के देता है आपकी बॉडी टाइप के मुताबिक। मजीद अच्छी इंफॉर्मेशन लेकर आता रहूंगा जिसमें आपका फायदा नेचुरल और ऑर्गेनिक तरीके से। मैं वकास और आप देख रहे हैं Fitness For Everyone. अब तक लेते हैं, अल्लाह हाफिज़।